जी भाई अस्सलाम वालेकुम। CAF 2 lecture number 3। अच्छा जी, कल हम एक सवाल कर रहे थे, क्वेश्चन नंबर 11 वो निकालें, पास पेपर का क्वेश्चन नंबर 11। इसमें जो पॉइंट नंबर 3 था, 4 नहीं नहीं, जिसमें वो गवर्नमेंट का एम्प्लॉय था, वन, वन की मैंने कहा था आपको इंग्लिश लिखवाऊंगा, तो पॉइंट नंबर 1 की इंग्लिश ज़रा लिख लें। अच्छा, यकम नवंबर को वो कनाडा भेज दिया गया, कितने साल के लिए? 3 साल के लिए। तो मिस्टर शाह अगर मिनिस्ट्री ऑफ फॉरेन अफेयर्स में काम कर रहे हैं तो क्या इसका पाकिस्तान का स्टे काउंट किया जाएगा या गवर्नमेंट एम्प्लॉय होना ही इसको रेजिडेंट बना देगा? तो जो साहब, अ, ऐसे हैं जो कि पाकिस्तान के अंदर मौजूद ना भी हों लेकिन गवर्नमेंट एम्प्लॉय हों जिनकी पोस्टिंग अब्रॉड हो जाए, तो इनका गवर्नमेंट एम्प्लॉय होना ही इनको क्या बना देगा? रेजिडेंट बना देगा। ये बात कल की थी। चलें जी लिखें, An individual shall be considered as resident individual if he is an employee or official. An individual shall be considered as resident individual if he is an employee or official of federal or provincial government posted abroad. भाई वही जो कल इंग्लिश आप लोगों ने घर जाके याद की है। An individual shall be considered as resident individual if he is an employee or official of federal or provincial government posted abroad during the tax year. Abdullah कल बांट लेंगे, अभी रहने दो, ठीक है। हाँ, full stop. In this case as he is, चलें कंक्लूजन लिखें, छोड़ें आप कंक्लूजन लिखें जो मैं लिखवा रहा हूँ। In this case as he is an employee of government, in this case as he is an employee of government, so he will be considered as, बोलें, रेजिडेंट इंडिविजुअल। तो इसको रेजिडेंट इंडिविजुअल समझा जाएगा। ओके, अच्छा जी, अब वापस आ जाएं जो हम कल पढ़ रहे थे। अच्छा जी, हमारे लॉ में जो पर्सनस हैं वो तीन किस्म के हैं। इसमें दो और भी मैं बनाऊंगा, यानी टोटल पांच हैं। आपने डायग्राम में अभी सिर्फ तीन बनाने हैं, इंडिविजुअल, एओपी और कंपनी। दो और हैं, वो मैं बाद में बनाता हूँ। एक डॉक्टर साहब अगर एक क्लिनिक चला रहे हैं तो इनको क्या कहा जाएगा? इंडिविजुअल। एक दुकानदार है, अकेला दुकान चला रहा है, इसे क्या कहा जाएगा? इंडिविजुअल। एओपी होती है भाई, तो देख लो, एओपी होती है पार्टनरशिप। एओपी क्या होती है? एसोसिएशन ऑफ पर्सन्स, पार्टनरशिप। तो दो लोग मिलके अगर कारोबार शुरू कर दें, इसे क्या कहा जाएगा? एओपी। दो तीन लोग मिलें, एक सफ़ा पकड़ें, उस पर एग्रीमेंट साइन करें कि हम प्रॉफिट्स बिजनेस के शेयर किया करेंगे, ये एओपी बन जाएगी। इसी तरह दो चार लोग मिलके कंपनी भी बना सकते हैं। तो फिर एओपी और कंपनी में फ़र्क क्या है? दो चार लोग मिलके एओपी बना लें, दो चार लोग मिलके कंपनी बना लें, इसमें फ़र्क क्या है? तो भाई जो कंपनी होती है ना, कंपनी, उसने जाना होता है, आपने एक इदारे का नाम सुना होगा, Securities and Exchange Commission of Pakistan. इधर अटेंटिव रहें, Securities and Exchange Commission of Pakistan. तो एस ई सी पी एक इदारा है, उमैर भाई बाद में कर लीजिएगा। एस ई सी पी एक इदारा है जिसके पास आपने जाना है और उसके पास जाकर आपने अपने आप को रजिस्टर करवाना है। क्लियर? एस ई सी पी रहने पास जाके अपने आप को आपने रजिस्टर करवाना है। तो अगर रॉयल फैन वाले कहते हैं कि हम अपने आप को कंपनी कहलवाना चाहते हैं, तो ऐसी सूरत में रॉयल फैन वाले क्या करेंगे? रॉयल फैन वाले किसके पास जाएंगे? Securities and Exchange Commission of Pakistan S E C P के पास जाएंगे और जाके अपने आप को रजिस्टर करवाएंगे। क्लियर? अगर कोई आ, पार्टनरशिप फर्म है, दो तीन लोग मिलके कहते हैं हम पार्टनर बनेंगे और पार्टनर बन के कारोबार शुरू करेंगे, इन्होंने किसी के पास जाना नहीं। एक बात याद रखिएगा, ये जो पार्टनरशिप फर्म्स होती हैं इन्होंने किसी के पास जाना नहीं होता पाकिस्तान में। ये बस पार्टनरशिप फर्म क्या है, आपने साथ वाले से मिलके काम शुरू किया, आपने साथ वाले को कहा यार ऐसा करते हैं पिछली गली के अंदर जो है वो कुछ दुकान ले लेते हैं और दुकान लेके वहाँ पे जो है वो बोतलें बिस्किट बेचते हैं। कॉलेज से माशाल्लाह बड़े बच्चे निकल रहे होते हैं ज़ोहर की नमाज़ पढ़ने के लिए, तो रास्ते में हम जो है वो दुकान खोल लेते हैं एक। तो अब आप दोनों ने मिलके पार्टनरशिप कर ली, आपने पाकिस्तान के किसी लॉ के तहत अपने आप को रजिस्टर नहीं कराना। पार्टनरशिप्स को अपने आप को रजिस्टर कराना ज़रूरी नहीं है। हाँ, साल के एंड पे अगर आपने इतनी इनकम कमा ली जिस पे टैक्स बनता हुआ, तो एफबीआर में जाके आप टैक्स ज़रूर जमा करा दें, लेकिन इस बात का ये मतलब नहीं होगा कि फिर आप अपने आप को कहीं रजिस्टर करवा रहे हैं। वो तो एफबीआर में जाके आप सिंपल जो आपकी इनकम पे टैक्स बन रहा होगा वो जमा करवा रहे होंगे। क्लियर? तो ये है जी एओपी और कंपनी में फ़र्क। एओपी दो तीन लोग होते हैं जो मिलकर कारोबार शुरू कर देते हैं, लेकिन अपने आप को कहीं रजिस्टर नहीं करवाते, लेकिन आपस के अंदर एक मुआहिदा ज़रूर करते हैं, एक सफ़ा बनाते हैं, सफ़ों पे तीनों पार्टनर्स के साइन होते हैं और उसके बाद कारोबार शुरू होता है। लेकिन कंपनी में फॉर्मेलिटीज़ ज़्यादा हैं, ना सिर्फ आपने एक सफ़े बनाने हैं बल्कि हुकूमत को जाके वो जमा भी करवाने हैं। S E C P security exchange commission of Pakistan एक इदारा है, उसके पास आप जाएंगे। और आपको किस लॉ के तहत रजिस्टर किया जाएगा कंपनी को, किसी को पता है कंपनीज लॉ का नाम? कंपनीज एक्ट 2017, 17 में आया था ये एक्ट। तो कंपनीज एक्ट के तहत आपको अपने आप को जाके क्या करवाना पड़ेगा, रजिस्टर करवाना पड़ेगा। और किस दफ्तर में जाना पड़ेगा? Securities and exchange commission of Pakistan में। अच्छा जी, तो इंडिविजुअल्स, पार्टनरशिप्स और कंपनीज। कल हमने पढ़ा था इंडिविजुअल कब रेजिडेंट बनता है, हमने ये नहीं पढ़ा था कि इंडिविजुअल कब नॉन रेजिडेंट बनता है, लेकिन ऑब्वियसली जो इंडिविजुअल रेजिडेंट नहीं है वो क्या है। इसी तरह एओपी भी रेजिडेंट भी हो सकती है और इसी तरह कंपनी भी रेजिडेंट भी हो सकती है। और चले नोट कर लो। ओके, कल हमने ये पढ़ लिया था जो मैंने हाईलाइट किया है। इंडिविजुअल कब रेजिडेंट बनता है? एज ए जनरल रूल उसका स्टे पाकिस्तान में 183 डेज या उससे ज़्यादा हो, लेकिन अगर वो इंडिविजुअल गवर्नमेंट का एम्प्लॉई है तो उसका नंबर ऑफ डेज भी काउंट नहीं किए जाएंगे। वो चाहे बाहर के मुल्क में पूरा साल भी रहा फिर भी वो क्या समझा जाएगा? <clears throat> रेजिडेंट इंडिविजुअल समझा जाएगा। आज हमने ये पढ़ना है एओपी कब रेजिडेंट बनती है और कंपनी कब रेजिडेंट बनती है। तो रेजिडेंट कंपनी और एओपी की ज़रा डेफिनेशन ढूंढें, आपको मिल रही है किताब में, इसमें नोट्स में, सेक्शन 83 और 84। इसमें आप पहले देख लें जी रेजिडेंट कंपनी और नीचे है रेजिडेंट एओपी। रेजिडेंट एओपी देख लेते हैं पहले। मुझे पता है इंडिविजुअल में एक पॉइंट रहता है कल वाला, वो मैं आपको करवाऊंगा। रेजिडेंट एओपी, एओपी किस वक्त रेजिडेंट बनती है, मिल गया? अच्छा जी, एओपी किस वक्त रेजिडेंट बनती है? एओपी में होते हैं पार्टनर्स। एओपी का कंट्रोल एंड मैनेजमेंट किसके हाथों में होता है? पार्टनर्स। कंपनी का कंट्रोल एंड मैनेजमेंट किसके हाथों में होता है? डायरेक्टर्स, डायरेक्टर्स के हाथों में। और एओपी का कंट्रोल एंड मैनेजमेंट पार्टनर्स के हाथों में। ये कोई सफ़े के टॉप पे आपको वही नजर आ रहा होगा, रेजिडेंट एओपी मिल गई है? अच्छा, अगर एओपी के पार्टनर्स पाकिस्तान में मौजूद हैं, सारे या सारों में से कुछ, तो एओपी क्या बन जाएगी? रेजिडेंट। कितने अरसे के लिए? चाहे एक दिन के लिए। मिसाल के तौर पे एक एओपी ऐसी है जो कि पाकिस्तान के अंदर इंजमामुल हक है, सकलैन मुश्ताक है, शाहिद अफरीदी है, इन तीनों ने मिलकर कोई पार्टनरशिप शुरू कर दी, चलो जी हम एसी बना के बेचते हैं। तो इन तीनों ने मिलकर जो पार्टनरशिप शुरू की, ये सारे, ये तीनों तो रहते ही पाकिस्तान में अक्सर, तो इनका कंट्रोल एंड मैनेजमेंट सारा का सारा किधर है? पाकिस्तान के अंदर है। तो फिर इसलिए ये एओपी तो क्या बन जाएगी? बाय डिफ़ॉल्ट ही रेजिडेंट बन जाएगी। ठीक है, सारे के सारे मौजूद हों या सारों में से थोड़े, ये तीनों जो मैंने आपको नाम लिए हैं ये तो शायद सारे के सारे ही पाकिस्तान में मौजूद हों जिस वक्त डिसीजन मेकिंग हो रही होती हो। ठीक है, मिसाल के तौर पर ऐसा भी हो सकता है कि डोनाल्ड ट्रंप और श्रीलंका में मुरलीधरन ये दोनों मिलके पार्टनरशिप कर लें और पाकिस्तान के अंदर जो है वो गंदम बेचने का काम शुरू कर दें, अब ये दोनों मिलके जब कारोबार शुरू करें और पाकिस्तान में गंदम बेचने का काम शुरू कर दें, तो अब क्या ये एओपी रेजिडेंट बनेगी या नॉन रेजिडेंट, उसके लिए हम इस एओपी से एक सवाल पूछेंगे। तुम्हारे दोनों पार्टनर या दोनों में से कोई एक पार्टनर पाकिस्तान में अगर एक घंटे के लिए भी आ गया और आके डिसीजन लेके चला गया तो वो एओपी क्या बन जाएगी? रेजिडेंट एओपी। इसमें 183 डेज वाली बात नहीं है, एक घंटा दूर के बाद एक सेकंड के लिए भी आ जाए, एक मिनट के लिए भी आ जाए। तो ऐसी पार्टनरशिप्स <clears throat> जो मिसाल के तौर पे बाहर के मुल्कों में बनी है, उनमें से अगर सारे के सारे या सारों में से कोई एक बंदा भी पाकिस्तान के अंदर आ जाए और डिसीजन लेके चला जाए, तो ऐसी सूरत में वो एओपी भी क्या बन जाएगी? दोनों पार्टनर्स का आना ज़रूरी है या दोनों में से कोई एक आधा भी आ सकता है? एक कर लें, आधे को तो कैसे बुलाएंगे, एक कर लें तो दोनों भी आ सकते हैं, एक भी आ सकते हैं, तीन है तीनों भी आ सकते हैं, तीन है एक भी आ सकता है। तो An AOP shall be considered as a resident AOP for a if control and management, यानी पार्टनर्स जो इनके बिजनेस को देख रहे हैं, if the partners, आज जो बातें हो रही हैं उनका कल वाली बातों से ज़्यादा लिंक नहीं है, इसलिए जिनका फर्स्ट डे है वो कोई परेशान ना हो। If the partners of the AOP situated wholly, सारे आ जाएं या सारों में से थोड़े से आ जाएं, कहाँ आए, कितने अरसे के लिए? At any time in the year. Any time in the year का क्या मतलब है? 183 डेज के लिए आए, एक दिन के लिए, एक मिनट के लिए, एक लम्हे के लिए भी आ सकते हैं। तो ये अभी सादा सी डेफिनेशन है। An AOP shall be a resident AOP if control and management of the affair is situated सारे के सारे और थोड़े से in Pakistan at any time in the year. अच्छा, ये हो गया सेक्शन 84। अब हम देखते हैं किसकी डेफिनेशन, रेजिडेंट कंपनी की। रेजिडेंट कंपनी, कंपनी किस वक्त रेजिडेंट समझी जाएगी? अच्छा, पाकिस्तान के अंदर कौन सा लॉ है जो कंपनीज की इनकॉर्पोरेशन को देखता है? हाँ, पाकिस्तान में कंपनीज एक्ट 2017 है। अच्छा, ये जो रॉयल फैन वाले हैं इन्होंने अपने आप को कंपनीज एक्ट 2017 जो पाकिस्तान का लॉ है इसमें इनकॉर्पोरेट या रजिस्टर करवाया होगा? यस। इसी तरह हायर कंपनी है, वो एसी बनाते हैं, उन्होंने पाकिस्तान में कंपनी लॉ में अपने आप को रजिस्टर करवाया होगा? यस, उन्होंने रजिस्टर कराया होगा। जीएफसी फैन वाले हैं, गुजरात फैन वाले हैं, उन्होंने अपने आप को पाकिस्तान के कंपनी लॉ में रजिस्टर करवाया होगा? बिल्कुल करवाया होगा। तो ये जितनी मैंने आपको कंपनीज की मिसालें दी, ये तो पाकिस्तान के लॉ में रजिस्टर्ड है। तो जो कंपनी अपने आप को पाकिस्तान के लॉ में रजिस्टर करवा ले, वो कंपनी तो बाय डिफॉल्ट ही क्या बन जाएगी? रेजिडेंट बन जाएगी। A company shall be a, अगर It is incorporated और फॉर्म बाय और under any law in force in form by law, कानून ने बनाई या खुद बनी थी, फिर कानून के तहत अपने आप को इसने रजिस्टर करवा लिया। वो कानून कौन सा है? कंपनीज एक्ट 2017। तो जो कंपनी पाकिस्तान में अपने आप को कंपनीज एक्ट 2017 के तहत रजिस्टर करवा ले, वो कंपनी बोलें क्या बन जाएगी? रेजिडेंट कंपनी बन जाएगी। अब जी कोका कोला है, वो कहे जी मैंने पाकिस्तान के अंदर अपनी ब्रांच खोलनी है। अगर तो वो कोका कोला पाकिस्तान में अपनी ब्रांच खोले और वो पाकिस्तान के लॉ में अपने आप को रजिस्टर भी करवाना पसंद करे, फिर तो वेलकम, पॉइंट ए के तहत आप रेजिडेंट बन जाएंगे। लेकिन अगर कोका कोला वाले कहें कि जी पाकिस्तान के लॉ में हम अपने आप को रजिस्टर नहीं करवाना चाहते, बस हम वैसे ही ब्रांच चलाएंगे, हमारा हेड ऑफिस बाहर है, बाहर हमने अपने आप को रजिस्टर करवाया हुआ है, हर मुल्क में जाके क्या अपने आप को रजिस्टर करवाते हैं फिर कंपनी लॉ के तहत, तो इसलिए हम पाकिस्तान के कंपनी लॉ में अपने आप को देख लिया मोबाइल, हम अच्छा हो गया, हम पाकिस्तान के कंपनी लॉ में अपने आप को रजिस्टर करवाना नहीं चाहते। ऐसी कंपनी के लिए बढ़ेगा पॉइंट बी आगे। पॉइंट बी कहेगा कि अच्छा भाई ठीक है कोक वालों, आप अगर अपने आप को पाकिस्तान के लॉ में रजिस्टर नहीं करवाना चाहते, ना करवाओ, कोई मसला नहीं। आप ये बताओ कि आपका मैनेजमेंट एंड कंट्रोल कहाँ है, आपका मैनेजमेंट एंड कंट्रोल कहाँ है, यानी कोका कोला का मैनेजमेंट एंड कंट्रोल कहाँ है। वो होंगे इनके डायरेक्टर्स। इस केस में आपको पता है पार्टनरशिप के फर्म्स में जो मैनेजमेंट एंड कंट्रोल संभालते हैं वो पार्टनर्स होते हैं, और कंपनी के केस में जो मैनेजमेंट एंड कंट्रोल संभालते हैं वो डायरेक्टर्स होते हैं। तो पूछा यह जाएगा कि भाईजान डायरेक्टर्स कहां पर हैं। अगर डायरेक्टर्स सारे के सारे, बोले साथ वाले के कान में, सारे के सारे डायरेक्टर्स एक मिनट के लिए भी पाकिस्तान इकट्ठे आ जाएं कंट्रोल चलाने के लिए, तो वो कंपनी रेजिडेंट बनेगी, वरना वो कंपनी रेजिडेंट। यहां होली और पार्टली का लफ्ज नहीं लिखा हुआ, यहां अंग्रेजी वही है जो एओपी के अंदर है, लेकिन एक लफ्ज बस डिफरेंट है, कंट्रोल एंड मैनेजमेंट, यानी directors. Control and management of the affairs of company is situated सारा का सारा, सारा का सारा कंट्रोल एंड मैनेजमेंट कहां हो? इन पाकिस्तान। कितने अरसे के लिए? एक लम्हे के लिए भी हो सकता है। तो इस कंपनी को क्या कह दिया जाएगा? Resident company.
अब अगर इसको बात को मैं डायग्राम के ज़रिए बनाऊं तो ये इस तरह बनेगी। कंपनीज के लिए ये रूल है कि अगर तो उन्होंने अपने आप को इनकॉर्पोरेट करा लिया पाकिस्तान में कंपनी लॉ के तहत तो, तो वो क्या है? अगर not incorporated in Pakistan under company law, लेकिन अगर अपने आप को कंपनी लॉ में रजिस्टर ना करवाएं तो फिर क्या देखा जाएगा? If control and management is situated, तब जाके क्या बनेगी? ये रूल है। नोट करो।
सर अगर कंपनी के अंदर एक डायरेक्टर कोई आ जाए पाकिस्तान तो वो रेजिडेंट हो जाएगा।
अच्छा जी, ये जो एओपी है और कंपनी है, दोनों के अंदर ये बात है कि डायरेक्टर्स आएँ या पार्टनर्स आएँ, कंपनी के केस में तो सबको आना पड़ेगा और पार्टनरशिप के फर्म में केस में सारे भी आ सकते हैं, सारों में से थोड़े भी आ सकते हैं। ये किसी पर्सनल काम से नहीं आएंगे, ऑब्वियसली बिजनेस डिसीजन के लिए आएंगे। हाँ, ऐसा हो सकता है पर्सनल काम से आए, बिजनेस डिसीजन लेके चले जाएं, तो बिजनेस डिसीजन अगर लेके गए हैं तो इस बात को मुकदम रखा जाएगा, लेकिन इस बारीकी में कोई आईकैप जाता नहीं, इसलिए इसको मैंने भी कोई ज़्यादा डिस्कस नहीं किया। फिर एक और भाई ने सवाल पूछा है कि अगर कोई डायरेक्टर अकेला आ जाए कंपनी के केस में तो कंपनी ऑब्वियसली रेजिडेंट नहीं बनेगी, क्योंकि सारे डायरेक्टर का आना ज़रूरी है। हाँ, वो डायरेक्टर अपनी ज़ात के एतबार से रेजिडेंट बन जाएगा शायद अगर एक सौ तिरासी दिन से ज़्यादा रुका, लेकिन वो बात अभी हमारे लिए रेलिवेंट नहीं है। हमने कंपनी को रेजिडेंट बनाने की भी डिस्कशन हो रही है, उसकी अकेले को अगर रेजिडेंट रेजिडेंट बनाना है या नहीं बनाना, उसके रेजिडेंट इंडिविजुअल वाला रूल लगेगा। तो हम इस वक्त ये बात करें कि कंपनी कब रेजिडेंट बनेगी, तो कंपनी के रेजिडेंट बनने के लिए शर्त है कि कंपनी के सारे डायरेक्टर्स पाकिस्तान में बिजनेस डिसीजन लेने के लिए आएँ, ये बात है। और अगर इधर मैं लिख दूं if the control and management is not wholly in Pakistan तो क्या बन जाएगा? नॉन रेजिडेंट। और अगर इधर मैं लिख दूं if it is wholly in Pakistan तो रेजिडेंट। अच्छा, आप एक चीज़ ऑब्जर्व करें कि एओपी में एक ही पॉइंट था, लेकिन कंपनी में दो तीन पॉइंट है। The reason is के एओपी किसी लॉ में अपने आप को रजिस्टर नहीं कराती ना, तो एओपी के लिए बस सिंपल सा रूल है, सारे पार्टनर या थोड़े से पार्टनर पाकिस्तान में है, ये रेजिडेंट बन गई। कंपनी के लिए पहला रूल कुछ और है, या तो अपने आप को कंपनी लॉ में रजिस्टर करवाओ, फिर डायरेक्टर देखे ही नहीं जाएंगे, जब आपने अपने आप को कंपनी लॉ में रजिस्टर करवा लिया ना, तो फिर आपके डायरेक्टर देखे नहीं जाएंगे, जहां मर्जी सैरें करते रहें, फिर डायरेक्टर वाली बात आपने देखनी नहीं। तो अगर तो कंपनी ने अपने आप को कंपनी लॉ में रजिस्टर करवा लिया, फिर तो बाय डिफॉल्ट ही कंपनी क्या बन गई, रेजिडेंट। लेकिन अगर कंपनी ने अपने आप को पाकिस्तान के लॉ में रजिस्टर नहीं करवाया, फिर डायरेक्टर वाला सवाल पूछना है, फिर सारे डायरेक्टर अगर आएंगे तो कंपनी क्या बनेगी। और ये फिर बड़ा रेयर सर्कमस्टांस में सारे डायरेक्टर आते हैं। सारे डायरेक्टर कहाँ आते होंगे? डायरेक्टर ही अगर एक हो तो फिर उसी को बुला लो, बबलू को, फिर वो रेजिडेंट बन जाएगी। अच्छा जी, पॉइंट सी, तीन गवर्नमेंट्स होती हैं, फेडरल गवर्नमेंट, प्रोविंशियल गवर्नमेंट और लोकल गवर्नमेंट। यहाँ दो गवर्नमेंट्स का जिक्र है, प्रोविंशियल गवर्नमेंट और लोकल गवर्नमेंट। फेडरल गवर्नमेंट तो वो शहबाज शरीफ वाली, प्रोविंशियल गवर्नमेंट जो सूबों वाली है, और लोकल गवर्नमेंट होती है जो नाजिम होते हैं इलाके के, उनकी हुकूमत होती है, तो लोकल गवर्नमेंट्स ये होती हैं। अच्छा, अब सवाल ये है कि प्रोविंशियल गवर्नमेंट और लोकल गवर्नमेंट का लफ्ज़ यहाँ लिखा है, फेडरल गवर्नमेंट का लफ्ज़ जो है वो यहाँ नहीं लिखा हुआ, इसलिए कि फेडरल गवर्नमेंट को आपको कंपनी बनाने की ज़रूरत नहीं है कि फेडरल गवर्नमेंट को आप कहें ये कंपनी है तो ये अजीब सी बात होगी, फेडरल गवर्नमेंट को कंपनी कहना अजीब सी बात होगी। इसलिए थोड़ी देर में मैं आपको फेडरल गवर्नमेंट को बताऊंगा, ना ये इंडिविजुअल है, ना एओपी है, ना कंपनी है, बल्कि फेडरल गवर्नमेंट अपने अंदर ही अलग से एक पर्सन है, उसकी बात मैं बाद में करूंगा। फेडरल गवर्नमेंट के अलावा और कौन सी गवर्नमेंट बच गई? प्रोविंशियल और लोकल गवर्नमेंट। अब प्रोविंशियल और लोकल गवर्नमेंट ने ना कभी कभी टैक्स देना होता है। अब आप हैरान होंगे, आप कहेंगे गवर्नमेंट ने क्यों टैक्स देना है, गवर्नमेंट तो टैक्स लेती है लोगों से, ना कि गवर्नमेंट टैक्स दे। तो हम आने वाले दिनों में रिजल्ट के बाद पढ़ेंगे कि अगर प्रोविंशियल गवर्नमेंट अपने सूबे से बाहर जाके कोई काम करे तो फिर आपको सूबे में दूसरे सूबे में जाके टैक्स देना पड़ेगा। तो इसलिए एज अ प्रिकॉशनरी मेजर उसने गवर्नमेंट को किसी कैटेगरी में फेंक दिया। वो किस कैटेगरी में फेंकना उसने मुनासिब समझा? उसने कहा गवर्नमेंट को इंडिविजुअल में फेंकूं? नहीं, प्रोविंशियल गवर्नमेंट की बात कर रहा हूँ। प्रोविंशियल गवर्नमेंट को एओपी में फेंकूं? नहीं। उसने प्रोविंशियल गवर्नमेंट को किसकी डेफिनेशन में फेंक दिया? कंपनी की डेफिनेशन में फेंक दिया। अब अगर कल कलां को जाके कभी प्रोविंशियल गवर्नमेंट को टैक्स देना पड़ा तो उसको किस डेफिनेशन के मुताबिक हम फॉल कराएंगे? कंपनी की डेफिनेशन के मुताबिक। तो इसलिए दो चीज़ें हैं जिनको ज़बरदस्ती उठा के, हालांकि ये कंपनीज नहीं है, ये एसईसीपी में जाके अपने आप को रजिस्टर नहीं करवाती, ज़बरदस्ती उठा के हमने किसकी डेफिनेशन में डाल दिया? कंपनी की। प्रोविंशियल गवर्नमेंट और लोकल गवर्नमेंट। क्लियर? तो ये तीन जी सिचुएशंस हो गई जो किसको डील करेंगी? रेजिडेंट कंपनी को। अब जी अब आप मुझे बता दें कि हमारी सारी बात की समरी क्या बनी। अभी इसको साइड पे रखें।
रेजिडेंट इंडिविजुअल कौन है? 183 डेज या उससे ज़्यादा रुके या गवर्नमेंट का एम्प्लॉय हो, कोई इन्वॉल्व हो साथ होंठ हिलाने से डेप्रिशिएट नहीं करेंगे। ईओपी कब रेजिडेंट है? ईओपी तब रेजिडेंट है जब इसका मैनेजमेंट एंड कंट्रोल होली या पार्टली पाकिस्तान में हो। कंपनी या तो पाकिस्तान के लॉ में अपने आप को रजिस्टर करा ले तो भी रेजिडेंट है, नहीं रजिस्टर कराती तो सारे डायरेक्टर पाकिस्तान आ जाएं तो रेजिडेंट है, और प्रोविंशियल गवर्नमेंट और लोकल गवर्नमेंट भी कंपनी की डेफिनेशन में फॉल करेंगी। किनका? प्रोविंशियल गवर्नमेंट जो पाकिस्तान की है वो तो रेजिडेंट ही होगी ना फिर। ओके, अच्छा भाई एक पॉइंट अब रह गया था, अब पॉज करना अबू बकर। अच्छा जी, रेजिडेंट इंडिविजुअल में यार हमारा आखिरी पॉइंट रह गया था, पॉइंट नंबर डी रह गया था ना, पॉइंट नंबर डी रह गया था, तो वो ज़रा उसको देखते हैं हम। I hope आप सही जगह पे पहुंचे हैं। ये देख लें, पॉइंट डी है, उसके साथ दो बुलेट्स भी बने हुए हैं, नीचे एग्जांपल्स भी हैं। मिल गया? किसी ज़माने में यहाँ पॉइंट बी भी होता था, लेकिन वो किसी वजह से डिलीट हो गया। इस सेशन में इस दफ़ा पहली दफ़ा एफबीआर ने ये पॉइंट डी डाला है। पॉइंट डी इससे पहले मौजूद नहीं था। पॉइंट डी बिल्कुल जो है वो नया पॉइंट आया है लॉ में। तो ये पिछली दफ़ा जो लोग पेपर दे के आए हैं उनको ये पॉइंट डी नहीं पता था। ये पॉइंट डी बिल्कुल नया आया है, इस दफ़ा आया है, इसलिए इसके नीचे एग्जाम्पल भी डाल दिया। अच्छा जी, पॉइंट ए जो कल हमने रेजिडेंट इंडिविजुअल की डेफिनेशन में पढ़ा था वो एक जनरल रूल था। क्या? इंडिविजुअल को रेजिडेंट बनाने के लिए देखा जाता है उसका स्टे पाकिस्तान में 183 डेज या उससे ज़्यादा हो। इसी तरह इंडिविजुअल के लिए एक स्पेसिफिक रूल था, वो सारे इंडिविजुअल्स पाकिस्तान में जो गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ हैं उनके लिए देखा जाता है कि वो पाकिस्तान के अंदर जो है वो मौजूद कितना रहे, इस बात को नहीं देखा जाता, बल्कि इस बात को देखा जाता है कि गवर्नमेंट एम्प्लॉय हैं और अगर पोस्टिंग हो गई है अब्रॉड तो भी वो क्या बन जाएंगे। अब ये जो पॉइंट डी है ये भी एक स्पेसिफिक पॉइंट है। पॉइंट सी किन के लिए था? अच्छा, पेपर में आपने ऐसे नहीं लिखना होगा ए सी डी, पेपर में वन टू थ्री करके भी लिख देंगे तो कोई मसला नहीं। अच्छा, पॉइंट बी सी था गवर्नमेंट एम्प्लॉयज के लिए। ये जो पॉइंट है ना ये है फ्रीक्वेंट ट्रेवलर्स के लिए। फ्रीक्वेंट ट्रेवलर्स क्या मतलब? जो बहुत ज़्यादा बाहर के मुल्कों में घूमते फिरते रहते हैं। डबल एल आएगा पता नहीं। अच्छा, तो ये फ्रीक्वेंट ट्रेवलर्स के लिए पॉइंट है, जो अक्सर बाहर के मुल्कों में आते जाते रहते हैं, उनके लिए ये पॉइंट है। इस पॉइंट को अब आपने ज़रा गौर से समझना है।
फिलहाल आप एग्जाम्पल पढ़ के पहले वाली अपना कल वाला नॉलेज अप्लाई करें जो पॉइंट ए में हमने पढ़ा था। Mister Kamran is a citizen of Pakistan. He stayed in China for and he stayed in Germany for, his stay in Pakistan is for. जरा कल वाला रूल लगाएं और कल वाला रूल लगाकर आप मुझे बताएं ये बंदा आपको रेजिडेंट लग रहा है या नॉन रेजिडेंट? ये बंदा आपको क्या लग रहा है? हमने क्या कहा था, कहां पर स्टे काउंट करना है? पाकिस्तान का स्टे काउंट करना है। हमने क्या कहा था, कहां का स्टे काउंट करना है? क्या ये 165 is less than 183 days? Therefore based on your yesterday's knowledge, ये जो कामरान साहब हैं, he will be considered as non resident, क्योंकि हमने रेजिडेंशियल स्टेटस डिटरमिन करना होता है सिटीजनशिप की बेस पे नहीं कि उसके पास आईडी कार्ड कहाँ का है, हमने नंबर ऑफ डेज देखने होते हैं। तो अपेरेंटली, इसको उर्दू में बज़ाहिर कहते हैं, बज़ाहिर ये बंदा क्या नजर आ रहा है? नॉन रेजिडेंट। लेकिन बिल्कुल पाकिस्तान के लॉ में एक नई चीज आई है जिसको अभी हम समझने की कोशिश करते हैं। हमने ना दो सवाल पूछने हैं इस सिनेरियो में, दो सवाल। पहला सवाल, पहला सवाल ये पूछना है, ये डेटा आपके सामने है, चाइना में कितने दिन रहा, जर्मनी में 100 डेज, 100 प्लस 100 200, 165 डेज कहाँ रहा, 200 प्लस 165 365। साल में भी कितने दिन होते हैं? 365 डेज। पता है या बताना पड़ेगा ये भी पता है? तो साल में 365 डेज होते हैं। अच्छा, अब आप मैंने दो सवाल आप इससे पूछेंगे, इस डेटे से दो सवाल पूछेंगे कामरान से। पहला सवाल, कामरान क्या तुम सिटीजन हो? यस और नो में जवाब दें, बताएं जल्दी। कामरान सिटीजन है? यस। दूसरा सवाल मेरा गौर से सुनिएगा, क्या किसी और फॉरेन कंट्री में, क्या किसी और फॉरेन कंट्री में, सिंगल फॉरेन कंट्री में, क्या किसी सिंगल फॉरेन कंट्री में ये 182 डेज से ज्यादा रुका? एक्सेलेंट। पहले सवाल का जवाब हमने क्या दिया? दूसरे सवाल का जवाब, कल मैं पाकिस्तान का स्टे काउंट करने को कह रहा था, आज मैं पाकिस्तान का स्टे नहीं काउंट करने को कह रहा, आज मैं बाहर का स्टे काउंट करने को कह रहा हूं। कल मैं 183 डेज बोल रहा था, आज मैं 182 डेज बोल रहा हूं। मैं आई रिपीट बोथ क्वेश्चंस। पहला सवाल, क्या ये बंदा सिटीजन है?
क्या इसका सिंगल फॉरेन कंट्री में, दोनों में मिला के नहीं, किसी एक फॉरेन कंट्री में, क्या किसी एक फॉरेन कंट्री में भी, चाहे चाइना ले लें चाहे जर्मनी ले लें, इसका स्टे 182 डेज से ज्यादा है? जब पहले सवाल का जवाब आए पेपर में यस, सिटीजन वाला, और जो दूसरा सवाल मैंने पूछा है आपसे उसका जवाब पेपर में आए आपके जहन में नो, इस बंदे को भी आपने रेजिडेंट बना देना है। हालांकि इसका स्टे 183 डेज से कम है, इस बंदे को भी आपने क्या बना देना है? अब इसकी लॉजिक सुने, पहले सवाल सुन लें दोबारा। क्या ये बंदा सिटीजन है? पाकिस्तान का सिटीजन है? क्या इसका स्टे सिंगल फॉरेन कंट्री में 182 डेज से ज्यादा है किसी एक सिंगल कंट्री में? अब बज़ाहिर असल में हो पता क्या रहा है कि इसको मैं थोड़ा सा डेटे को और तोड़ता हूं लॉजिक समझाने के लिए। 165 डेज ये पाकिस्तान में रहा, 50 दिन चाइना में रहा, सवाल बदल रहा हूं, 50 दिन चाइना में रहा, 50 दिन इंडिया में रहा, 50 दिन अफगानिस्तान में रहा, 50 दिन जर्मनी में रहा। अब हर मुल्क में थोड़े थोड़े दिन रह रहे, फ्रीक्वेंट ट्रेवलर है। अब पाकिस्तान की हुकूमत ने इससे कहा, पुत्र तुम्हें तो कोई मुल्क घास ही नहीं डाल रहा, पचास पचास दिन तुम उधर रहते हो, कोई जाके तुम्हें रेजिडेंट मान ही नहीं रहा। चाइना में तुम 50 दिन रह गए, चाइना वालों ने तुम्हें रेजिडेंट कहने लग जाने, कभी भी नहीं। इंडिया में तुम 50 दिन रहे, उन्होंने तुम्हें रेजिडेंट कहने लग जाने, कभी भी नहीं। अफगानिस्तान में तुम 50 दिन रहे, उन्होंने तुम्हें रेजिडेंट कहने लग जाने, कभी भी नहीं। जर्मनी के अंदर तुम 50 दिन रहे, उन्होंने तुम्हें रेजिडेंट कहने लग जाने, कभी भी नहीं। तो जब उन चारों मुल्कों ने तुम्हें रेजिडेंट कहना नहीं, तो भाईजान फिर आपको हम ही रेजिडेंट कह देते हैं। है तो पैदाइश इधर की आपकी, सिटीजन तो आप इधर के हैं, तो इसलिए हम ही आपको क्या करार दे देते हैं। थोड़ी समझ आई बात की? असल में उससे कोई मुल्क वाला घास नहीं डाल रहा, वो 20 दिन इधर चला जाता है। और एग्जाम्पल को ब्रेक कर लें, 20 ब्रेक हो रहा है, और एग्जाम्पल को ब्रेक कर लें, 20 20 20 20 20 दिन करते 10 मुल्कों में रहा 200 दिन। अब किसी मुल्क वाले ने इसको लिफ्ट नहीं कराई और कोई इसको रेजिडेंट नहीं मान रहा अपने मुल्क का, तो पाकिस्तान में 165 डेज रुक गया, चाहे 165 डेज रुका फिर भी इसको क्या करार दे दें, रेजिडेंट। अब आपने दो सवाल पूछने हैं, पहले का जवाब आया करेगा, दूसरे का जवाब आया करेगा नो।
आपने इस बंदे को क्या करार दे दिया करना है? अगर इन दोनों सवालों का जवाब कुछ भी डिफरेंट हो जाए ना, दोनों का जवाब ये आना जरूरी है। पहले का हमेशा, दूसरे का हमेशा नो। इसके अलावा अगर कोई भी जवाब आए, यानी दोनों का यस आ जाए, दोनों का नो आ जाए, फिर भी आपने फारक करना है इसको, सिर्फ एक ही जवाब आना चाहिए। नंबर वन, पहले का यस, दूसरे का नो। तो ऐसी, और इसमें आपने स्टे कौन सा काउंट करना है? पाकिस्तान वाला स्टे काउंट करना है या बाहर वाला स्टे काउंट करना है? बाहर वाला सारे मुल्कों का टोटल करके काउंट करना है या किसी एक कंट्री का देखना है? किसी एक कंट्री का देखना है। ओके, तो last time, Kamran is a citizen of Pakistan. क्या इसका स्टे किसी एक बाहर के मुल्क में, बाहर के मुल्क में 182 डेज से ज्यादा है? इसका जवाब क्या आ गया? एक का जवाब यस आया, दूसरे का जवाब नो आया। आप इसे फिर पाकिस्तान का रेजिडेंट करार दे दें, क्योंकि कोई मुल्क सौ सौ दिन पे इसको लिफ्ट नहीं करा रहा, इसको रेजिडेंट नहीं मान रहा, तो फिर बहालत मजबूरी कौन इसको रेजिडेंट मान ले अपना? पाकिस्तान वाले रेजिडेंट मान ले। पहले लॉ की प्रोविजन पढ़ें, फिर सोल्यूशन पढ़ें। इसमें आपने दूसरा बुलेट नहीं पढ़ना, सिर्फ पहला बुलेट पढ़ना है। He is a citizen of Pakistan and he is not मौजूद इन अदर कंट्री। तो लॉ वाले ने लिखा हो ना, लॉ वाला जरा मुश्किल लैंग्वेज लिखता है। अदर से मुराद सिंगल है, सिंगल कंट्री। अदर को अंडरलाइन करके सिंगल कंट्री, इधर इधर ये वाला अदर, ये वाला अदर अंडरलाइन करके single country. He is a citizen of Pakistan and is not मौजूद in single country for more than, और ये कौन सी सिंगल कंट्री है ये भी ऊपर लिख लें, फॉरेन होनी चाहिए। ये कौन सी सिंगल कंट्री हो? Foreign country, single foreign country. Any other से मुराद वही है ना पाकिस्तान के अलावा, तो सिंगल फॉरेन कंट्री, अदर का मतलब single foreign, is not in single foreign country for more than 182 days. अब आप एक काम करें, दूसरा सवाल ना उर्दू जबान में ज़रा लिख लें, ताकि दूसरा सवाल जब आपको पेपर में आए तो आपको पता हो। दूसरा सवाल उर्दू में लिख लें, क्या ये बंदा सिंगल फॉरेन कंट्री में 182 डेज से ज़्यादा रुका? ये सवाल आपने पेपर में ना अपने माइंड से पूछा करना है। क्या ये बंदा, ज़रूर लिखें उर्दू में, क्या ये बंदा सिंगल फॉरेन कंट्री में 182 डेज से ज़्यादा रुका?
लॉजिक कितने लोगों को समझ आ गई है? चालीस चालीस पचास पचास दिन बाहर के मुल्कों में घूम रहा है ना, तो अब कोई इसको रेजिडेंट मान ही नहीं रहा, तो फिर कौन गले लगा ले? पाकिस्तान। पाकिस्तान कहे हमारी आगोश में आ जाओ बेटा, इधर बैठ जाओ, फिर तुम क्या हो हमारी नज़र में, तुम ही क्या हो, रेजिडेंट हो। जी एक मिनट सवाल पूछ लेने पहले।
One eighty two days like China.
182 से ज़्यादा, मोर देन 182। मैंने सवाल क्या लिखवाया उर्दू में?
One eighty two से ज़्यादा।
एग्जैक्ट 182 पे नहीं, 182 डेज से ज़्यादा।
ज़्यादा स्टे कर रहे हैं, लेकिन मतलब वो चाइना का हमें तो रूल नहीं पता।
हाँ हाँ, बस हमने ये सवाल उससे पूछ लिया करना है।
लेकिन अगर चाइना के रूल
चाइना के रूल्स हमें नहीं पता, वो हमें देखने भी नहीं हमने,
नहीं, स्टिल भी तो ये भी तो हो सकता है चाइना भी उसे रेजिडेंट कंसीडर ना करे।
वो फिर और बात है, दोनों मुल्क कहते रहे वो मर्जी है। हमने बस पाकिस्तान के रूल लगाने हैं, हमने सिर्फ ये सवाल पूछ के रूल लगा दिया करना है पाकिस्तान का रेजिडेंट है या नहीं। हमने ये नहीं डिसाइड करना कि चाइना का रेजिडेंट है या नहीं। हमने सिर्फ जो ये रूल्स लगाए हैं, हमसे पेपर में यही सवाल आएगा in the light of Pakistan का रूल वो रेजिडेंट है या नहीं, in the light of China का रूल वो जो मर्जी है हमें उससे कंसर्न नहीं। हो सकता है चाइना वालों के जो मर्जी रूल हों और चाइना वालों के 183 डेज रूल नहीं होंगे, हमें क्या पता उनके क्या रूल हैं। ये बात थोड़ी सी मैं टच करूंगा दूसरे पॉइंट में, फिलहाल बात को सिंपल रखें ज़रा। ओके, अब ये पढ़ें इसको, सोल्यूशन इसका। ही is resident individual, ये तो कंक्लूजन हो गया। कंक्लूजन की बेसिस क्या है? एक सवाल का जवाब यस और दूसरे का नो, होंठ हिलाएं। एक सवाल का जवाब यस, दूसरे का no. He is resident because he is and is not present in one foreign country for more than 182 days. Clear? अच्छा, अब जरा अगला सवाल आप ट्राई करें। इसका मैंने सोल्यूशन छुपाया हुआ है। दो सवाल पूछे, मिस्टर तैमूर इजा, इससे पहला सवाल पूछें, क्या तुम सिटीजन हो? इस, इसने कहा मैं सिटीजन हूं। अगला सवाल, he stayed in China for 180 and he stayed in Pakistan for 180। अच्छा, वैसे एक बात याद रखिएगा, आप पेपर में पहले ना पॉइंट ए लगाया करेंगे, जनरल रूल। पहले क्या लगाया करेंगे? पॉइंट ए। अभी मैं आपको बताऊंगा पेपर में आपको कैसे इल्हाम होगा, पॉइंट ए कैसे लगाना है और पॉइंट डी कैसे लगाना है, ठीक है। जैसे ही पेपर आएगा सबसे पहले आपने पॉइंट ए लगाना है। जैसे मैं कामरान वाले सवाल में वापस आ जाता हूँ, इसमें ज़रा पॉइंट ए लगा के बताएं आपको दिखने में ये बंदा क्या लग रहा है। लेकिन अगर पेपर में सिटीज़न का लफ्ज़ आ जाए तो आपके कान खड़े हो जाने चाहिए कि यार सिटीज़न का लफ्ज़ अगर उसने डाल दिया ना सवाल में, तो पॉइंट ए तो मैं लगा के ज़रा नज़र मार लूं, लेकिन वो मेरे से पॉइंट डी का कॉन्सेप्ट भी चेक करना चाह रहा है। तो ये सिटीजन का लफ्ज आपने दीवाना बार ढूंढा करना है। पास पेपर का आपको इसका कोई सवाल नहीं मिलेगा, क्योंकि पास पेपर में तो ये कभी टेस्ट हुआ ही नहीं। ये छः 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 सात महीने पहले ये पाकिस्तान में रूल आया नया, तो पास पेपर का आपको कोई सवाल नहीं मिलेगा। लेकिन अब आपके पास पेपर में जब सवाल आएगा तो सवाल के अंदर क्या लिखा हुआ करेगा, ये बंदा क्या है, सिटीजन है, और उसकी बेस के ऊपर जो है वो उसका डिसीजन हुआ करेगा। अच्छा जी, तो अब दिखने में कामरान वाले सवाल पे मैं पॉइंट ए लगाऊं तो ये नॉन रेजिडेंट लग रहा है, लेकिन एक नया पॉइंट भी आया लॉ में डी। अब मैं डी लगा के देखता हूं, क्या ये सिटीजन है? क्या कि ये किसी सिंगल कंट्री में 182 डेज से ज्यादा रुका? तो अब ए के बुनियाद पे तो कुछ और जवाब आ रहा था, लेकिन डी प्रिवेल कर जाएगा क्योंकि सिटीजन का लफ्ज यहां लिखा हुआ है, तो डी की रोशनी में ये क्या बन जाएगा? अब आपने कहना है कंक्लूजन कि ये बंदा क्या है, रेजिडेंट। अच्छा, ये एग्जांपल आई, अब आपको इल्हाम नहीं था पेपर में कि ए लगाना है या डी लगाना है, तो पहले आप जनरल रूल लगा लें, कोई मसला नहीं, ए लगाएं। ए लगा के बताएं पाकिस्तान का स्टे काउंट करते हैं ना, हमने तो ये सीखा था कल, पाकिस्तान का स्टे काउंट करते हैं, पाकिस्तान के स्टे काउंट करें 180, ए की रोशनी में क्या है, नॉन रेजिडेंट। अब जरा डी भी लगा लें क्योंकि सिटीजन का लफ्ज लिखा हुआ है, अगर सिटीजन का लफ्ज ना लिखा होता तो मैं डी ना लगाता, क्योंकि सिटीजन का लफ्ज लिखा हुआ है। अब डी भी लगा के चेक कर लें, डी लगा के चेक करें क्या ये सिटीजन है। दूसरा सवाल उर्दू में जरा पढ़ें, क्या ये सिंगल फॉरेन कंट्री में 182 डेज से ज्यादा रुका? यस यस, ये तो गड़बड़ हो गई। अब दोनों का जवाब क्या आ गया? रेजिडेंट बनाने के लिए मैंने कहा था पहले का जवाब क्या आना चाहिए और दूसरे का जवाब नो, लेकिन इधर दोनों का जवाब, अगर दोनों का जवाब आ गया यस तो फिर ये रेजिडेंट नहीं है। ये क्या है हमारी नजर में? He is a non resident individual as per Pakistan law. China का हमें नहीं पता, चाइना में जो मर्जी हो उसके रूल हमें नहीं पता। He is non resident individual as per Pakistan law. Pakistan के लॉ के मुताबिक जी ये बंदा क्या बन गया, और हमसे पेपर में भी पाकिस्तान के लॉ का ही सवाल आना है। He is non resident individual, दो, दो, पहले सवाल का जवाब यस है, दो, he is a citizen of, but, but से आगे ये वाली अंग्रेजी मैंने उठाई है लेकिन नॉट का लफ्ज हटा के, but he is present in one foreign country for more than 182 days. Clear? तो अब इस कॉन्सेप्ट को हम होल्ड पे रख देते हैं, इसको टेस्ट में किसी में डालेंगे और टेस्ट में डालने के बाद फिर डिस्कस करेंगे, ताकि आपको ए और डी के अंदर अगर जहन में कोई कंफ्यूजन रह जाए तो वो टेस्ट में डाल के क्लियर हो जाए। हमेशा ए लगाने, लेकिन अगर सिटीजन का लफ्ज आ जाए तो एक और पॉइंट भी लगा के चेक कर लेना है, वो कौन सा? डी। ये बात भी अगर आप उर्दू में लिखना चाहते हैं लिख सकते हैं। हमेशा ए लगाने, लेकिन अगर सिटीजन का लफ्ज आ जाए तो डी लगा के चेक भी करना है।
वो कर लो ना इंस्टॉल अपने मोबाइल में ऐप, किसी के है तो कर दे ये सी बंद।
जी ये पॉसिबल है कि अगर एक मतलब इंडिविजुअल है वो पूरा साल किसी कंट्री का रेजिडेंट ना हो?
हाँ पॉसिबल है, कोई मसला नहीं। पॉइंट डी, पॉइंट डी, पहले सवाल का जवाब क्या आना चाहिए? Yes, he is a citizen of Pakistan and is not मौजूद in any one country for more than 182 days. अच्छा, ये जो सेकंड बुलेट है ना, ऐसे थोड़ा सा कंफ्यूजिंग सा है और ये पेपर में एज सच सिनेरियो बेस में आपको टेस्ट नहीं करेगा, लेकिन इस पर फिर भी कोई डिस्कशन हुई तो हम क्लास के अंदर कर लेंगे। एक अजीब सी बात हो सकती है कि हो सकता है चाइना में कोई ऐसा रूल हो कि चाइना वाले इसको 100 दिन पे ही रेजिडेंट बना दें। हो सकता है चाइना में कोई ऐसा रूल हो कि चाइना वाले 100 दिन पूरे करने पे इसको क्या बना दें। फिर अगर चाइना वालों ने रेजिडेंट बना दिया तो फिर पाकिस्तान वाले बैकआउट कर जाएंगे और पाकिस्तान वाले कहेंगे चलो छोड़ो यार फिर। लेकिन फिर ऐसे पेपर में लाइन लिखी होगी फुल स्टॉप के बाद कि as per China tax rules he is resident in China because China rule says that he he if he stays for 100 days he will be considered as resident. तो अगर ऐसी कोई बात पेपर में लिख दे, अजीब सी लाइन पेपर में डाल दे, तो इसका मतलब है वो जो फड्डा पड़ा था फ्रीक्वेंट ट्रैवलर का, इधर जा रहा है उधर जा रहा है, तो उसको चाइना वालों ने पकड़ के क्या कह दिया, हमारी नज़र में क्या है, रेजिडेंट है। तो फिर चाइना वालों ने पकड़ लिया तो फिर पाकिस्तान वालों को रेजिडेंट बनाने की जरूरत नहीं है। लेकिन ये पॉइंट को इतना टेस्ट नहीं होगा, ये ऊपर वाला पॉइंट ही पेपर में टेस्ट होगा। तो सेकंड बुलेट जरा मैं पढ़ने की कोशिश करता हूँ। He is a and is not resident in any other, और किसी और कंट्री में रेजिडेंट नहीं है। लेकिन अगर किसी और कंट्री ने रेजिडेंट बना दिया तो फिर पाकिस्तान वालों को रेजिडेंट बनाने की जरूरत नहीं है। बहरहाल इस दूसरे बुलेट को होल्ड पे रख दें, इसको कल करेंगे, इसकी मैंने कोई एग्जांपल भी नहीं डाली, ठीक है। तो फिर फिलहाल ये पहला बुलेट ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और आई कैप ने भी अपनी किताब में इस पहले बुलेट की हद तक डिस्कशन की हुई है। ओके, अब जी अगली हमारी जो डिस्कशन है वो ये है कि रेजिडेंट पर्सन कौन है, क्या पर्सन कब रेजिडेंट बनता है। तो वो एक आसान सी डेफिनेशन है, वहां लिखा होगा A person shall be a resident person if he is resident individual, if he is resident AOP and if he is resident company. Person एक ब्रॉड लफ्ज है ना, पर्सन में इंडिविजुअल, पर्सन से मुराद नेचुरल नहीं होता पर्सन। आपको पता है कंपनी सांस नहीं लेती, ठीक है, लेकिन कंपनी का आपने सुना होगा दिवालिया हो जाता है, तो फिर कंपनी का पर्सन है। लेकिन ऐसी कंपनी नहीं है, कंपनी जा रही थी, कंपनी बैठी हुई थी, कंपनी को भूख लग गई, कंपनी को हमने पानी पिला दिया, कंपनी होश करो, ऐसी बातें नहीं है। तो कंपनी नेचुरल पर्सन नहीं है, लेकिन कंपनी स्टिल आ पर्सन। तो अब एक ब्रॉड डेफिनेशन है जो तीनों की बाप है, वो क्या है? रेजिडेंट पर्सन की डेफिनेशन। और ये हमारी आज की आखिरी डेफिनेशन है, इसके बाद हम थोड़े न्यूमेरिकल पोर्शन की तरफ मूव करने लगे हैं। ढूंढें ये डेफिनेशन, इसके ऊपर मिलेगी आपको, सेक्शन 82 के ऊपर मिलेगी। पढ़ लें point 1, a person shall be a person. Person अभी मैंने दिखाया था, पर्सन का लफ्ज लिखा हुआ, उसके यहाँ के तीन शाखें थी। A person shall be a for a tax year if the person is resident individual. आपको बड़ी बात बताइए तो हमें पता थी। If a person is and if a person is resident individual. और अगर किसी को नहीं पता रेजिडेंट इंडिविजुअल कौन है तो सेक्शन 82, कंपनी के बारे में नहीं पता तो 83, और एओपी के बारे में नहीं पता तो 84, वो हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। अच्छा, आप अगर इधर फील करें तो रेजिडेंट पर्सन में ना इसने चार लोग डाले हैं, रेजिडेंट इंडिविजुअल, रेजिडेंट कंपनी और फेडरल गवर्नमेंट। फेडरल गवर्नमेंट असल में जरा फील कीजिएगा, प्रोविंशियल गवर्नमेंट और लोकल गवर्नमेंट यहां आ गए हैं। फील करें, प्रोविंशियल गवर्नमेंट और लोकल गवर्नमेंट कंपनी के अंदर डाल दिए हैं, लेकिन फेडरल गवर्नमेंट एक इतनी बड़ी गवर्नमेंट थी कि गवर्नमेंट को किसी और के अंदर डालते तो गवर्नमेंट ने बाहर निकल आना था, तो इसको रखा ही बाहर हमने। तो इसलिए फेडरल गवर्नमेंट ना इंडिविजुअल है, फेडरल गवर्नमेंट ना एओपी है, फेडरल गवर्नमेंट ना, क्योंकि आपको पता है शहबाज शरीफ तो अपने अंदर एक शहबाज शरीफ है पूरा, तो इसको ना इंडिविजुअल में डाला जाए। भाई, भाई कह रहे हैं मैं पीएमएलएन का हूं, वो तो एक ब्रांड है पूरा कह रहे हैं, तो श-, ना वो इंडिविजुअल है, ना वो एओपी है, ना वो कंपनी है। प्रोविंशियल गवर्नमेंट और लोकल गवर्नमेंट को जबरदस्ती हमने डाला उठा के रेजिडेंट कंपनी की बस में।
लेकिन फेडरल गवर्नमेंट को हमने अलग से प्रोटोकॉल दिया। फेडरल गवर्नमेंट को कहा आप ना इंडिविजुअल हैं, आप ना कंपनी है, आप ना एओपी हैं, आप ज़रा ना नीचे तशरीफ़ ले आएँ, आपके लिए अलग से प्रोटोकॉल है, बेसमेंट में बस चलाई जाएगी आपके लिए। तो ये क्या है जी? This is called as federal government. तो लेकिन फेडरल गवर्नमेंट याद रखिएगा कि पर्सन जरूर है, और कौन सा पर्सन है, लेकिन फेडरल गवर्नमेंट टैक्स जमा नहीं करवाती, फेडरल गवर्नमेंट टैक्स जमा नहीं करवाती। कभी आपने सुना है गवर्नमेंट ने केस कर दिया? पाकिस्तान में रहते हैं, तुर्कमानिस्तान में, तो कभी सुने गवर्नमेंट ने केस कर दिया? कभी सुने हमने गवर्नमेंट के खिलाफ केस कर दिया? आप तो काम ही करते होंगे, सोचते तो है ना। तो हमने केस कर दिया गवर्नमेंट, तो वो गवर्नमेंट पर्सन है ना फिर। हाँ, सांस नहीं लेती गवर्नमेंट, लेकिन गवर्नमेंट एक आर्टिफिशियल पर्सन तो है। इसलिए फेडरल गवर्नमेंट को भी हमने कहाँ डाला, कंपनी के अंदर डाला या अलग से पॉइंट बनाया इसके लिए? और फेडरल गवर्नमेंट क्या है बोलें, रेजिडेंट है नॉन रेजिडेंट? पाकिस्तान की हुकूमत कहाँ है आजकल? पाकिस्तान में है। तो फेडरल गवर्नमेंट तो फेडरल गवर्नमेंट तो रेजिडेंट ही होनी है ना, फेडरल गवर्नमेंट तो नॉन रेजिडेंट नहीं हो सकती। अगर आपने पाकिस्तान की गवर्नमेंट को भी नॉन रेजिडेंट कह दिया तो पीछे रह क्या गया? पीछे आप रह गए। तो क्या मैं लिख सकता हूं कि federal government individual AOP company नहीं है? लिख दूं साइड पे, और लिख दूं साइड पे कि ये ना इंडिविजुअल है ना एओपी है ना कंपनी है, तो ये एक अलग चीज है। और फॉरेन गवर्नमेंट भी तो हो सकती है। फॉरेन गवर्नमेंट, फॉरेन गवर्नमेंट क्या होगी? चाइना, ठीक है, चाइना गवर्नमेंट, जर्मनी की गवर्नमेंट, इंडिया की गवर्नमेंट। फेडरल गवर्नमेंट को क्या करार दे दें? नॉन रेजिडेंट। फेडरल गवर्नमेंट को नॉन रेजिडेंट और फॉरेन गवर्नमेंट को नॉन रेजिडेंट। और ये कोई बताने वाली बात नहीं है कि पाकिस्तान की हुकूमत रेजिडेंट है और चाइना की हुकूमत आजकल पाकिस्तान में नहीं है, तो वो नॉन रेजिडेंट है। फिर भी कोई मसला है तो क्लास के बाद साथ वाले से पूछ लें। भाईजान इस डायग्राम में प्रोविंशियल गवर्नमेंट क्यों नहीं आ रही? आपका जवाब होना चाहिए था देखने वाली आंख होनी चाहिए, आ रही है। देखने वाली आंख होनी चाहिए, यहाँ आ रही है वो। ओहो, चलें जी। अच्छा ये ना अगला बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये आपने ना इधर ही कॉलेज में लाइब्रेरी में ना याद करके जाना है। ये a person shall be a non resident if he is not a resident. इसको ज़रा समझें। वो क्या, चले मैं पहले इंपॉर्टेंट लिख दूं इसके साथ, इंपॉर्टेंट ये ज़रा आपने ना यकसुई से याद करना है। कहते हैं इधर आओ, मैं आज आपको बताता हूँ नॉन रेजिडेंट कौन है। हम बड़े तैयार होके ना पहुंचे, नॉन रेजिडेंट कौन है। A person shall be a non-resident if he is not a resident.
तो जब हमने रेजिडेंट की डेफिनेशन देखी तो वहाँ लिखा हुआ था person is a resident who is a resident. नहीं नहीं, रेजिडेंट तो उसने तफसील से बता दिया ना, तो जो रेजिडेंट नहीं है वो क्या है? अच्छा आप ज़रा बताना शुरू करें। आ, जो 183 डेज रुके या जो गवर्नमेंट का एम्प्लॉय हो या वो जो तीसरी नई वाली बात पड़ी वो रेजिडेंट है, इसके अलावा बाकी सारे नॉन रेजिडेंट। जो कंपनी लॉ में रजिस्टर कराए अपने आप को या सारे डायरेक्टर पाकिस्तान में आ जाएं या प्रोविंशियल या लोकल गवर्नमेंट हो वो, बाकी सारी कंपनीज जो एओपी पार्टली या होलली पाकिस्तान में मौजूद हो वो रेजिडेंट, और बाकी सारी एओपीज। अगर पाकिस्तान की हुकूमत रेजिडेंट है तो फॉरेन गवर्नमेंट्स फिर नॉन रेजिडेंट बन जाएंगे। ये एक्सप्लेनेशन नहीं पढ़नी आपने, ये इंशाल्लाह हम आगे देखेंगे, इधर ही बना लेते हैं। अच्छा जी, न्यूमेरिकल पोर्शन की तरफ आज मूव करें। एक साहब हैं जी मिस्टर उमर, उन्होंने आपको कुछ डेटा बताया है, कोई नोट्स में ढूंढने की ज़रूरत नहीं है, ढूंढना होता मैं बता देता। अब बंद करने में भी उतना ही टाइम लगेगा जितना खोलने में लगे, जल्दी से अटेंटिव हो जाएं। एक साहब हैं जी मिस्टर उमर, वो ये कहते हैं कि मैं पाकिस्तान के अंदर जो है वो हूँ और मैं ये वाली इनकम्स जो है वो कमा रहा हूँ, इनकम फ्रॉम सैलरी कमा रहा हूँ, इनकम फ्रॉम बिजनेस कमा रहा हूँ। इसके अलावा सैलरी इनकम क्या है, मिसाल के तौर पे कॉलेज में कोई ये नोट करने का आपको उतना टाइम दिया जाएगा, अभी करने बाद देखें तो इनकम फ्रॉम सैलरी कमा रहा हूँ, कोई कॉलेज के अंदर कैशियर है, वो कहता है कि मैं कॉलेज के अंदर जो है वो बैठता हूँ सुबह आठ बजे से लेके दोपहर दो बजे तक, तो छः घंटे के अंदर मैं कॉलेज में काम करता हूँ, कॉलेज वाले मुझे इसकी तनख्वाह देते हैं, तो ये कौन सी इनकम कमा रहा है?
इनकम फ्रॉम सैलरी। अच्छा, यही बंदा घर चला गया और रेस्ट करके शाम चार बजे इसने अपने ड्राइंग रूम के अंदर एक खिड़की खोली हुई है और वहाँ पे बिस्किट और बोतलें बेचता है। थोड़ी थोड़ी देर बाद आवाज़ लगाता है, टक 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 ले लो, सुपर ले लो, सुपर ले लो, तो ये आवाज़ें लगा रहा होता है। तो ये इसका जनरल स्टोर है, करियाना स्टोर है, बोंजोर शॉप है। तो ये कौन सी इनकम कमा रहा है? इनकम फ्रॉम बिजनेस कमा रहा है। इसके अलावा इसने अपने घर का फर्स्ट फ्लोर किराए पे दिया हुआ है, तो ये इनकम फ्रॉम प्रॉपर्टी कमा रहा है। घर का फर्स्ट फ्लोर इसने किराए पे दिया हुआ है, ये इनकम फ्रॉम प्रॉपर्टी कमा रहा है। इसके अलावा ये कमा रहा है जी income from capital gain, share खरीद के बेच दिए, कुछ ज्वेलरी खरीद के बेच दी, ये इनकम फ्रॉम कैपिटल गेन कमा रहा है। फिलहाल ज्वेलरी जहन में रख लें, ज्वेलरी खरीद के बेच दी, ये कमा रहा है इनकम फ्रॉम कैपिटल। थोड़ी अलाइनमेंट थोड़ा इधर करो, इनकम आगे पहुंच गए आप, इनकम फ्रॉम कैपिटल गेन। अच्छा जी, इसके अलावा अगर आप कोई भी इनकम कमा लें, इसका आप नाम रखेंगे इनकम फ्रॉम अदर सोर्स। आप नौकरी करके जो पैसे कमा रहे हैं वो इनकम फ्रॉम, आप बिजनेस करके जो पैसे कमा रहे हैं, कारोबार करके, वो इनकम फ्रॉम बिजनेस। आपने घर किराए पे दिया हुआ है, इनकम फ्रॉम प्रॉपर्टी। आपने कोई ज्वेलरी खरीद के बेची है, वो इनकम फ्रॉम कैपिटल गेन। और इसके अलावा अगर आपको इनकम कमा रहे हैं वो इनकम फ्रॉम अदर सोर्स। मिसाल के तौर पे आपका वलीमा है, तो वलीमे पे आपको सलामी मिली, तो ये आपने किसी की नौकरी शुरू कर दी है, आपका कारोबार है अपने वलीमे कराना। जल्दी बताएं, यस यस नो में आगे चलें, हंसने की बात नहीं है। ये आपका कारोबार है, आपने अपना ऊपर वाला पोर्शन किराए पे दे दिया है, शादी करा के ऊपर वाला पोर्शन किराए पे दे दिया है, नहीं। आपने कोई ज्वेलरी बेची है? नहीं, वो तो, तो बेगम ज्वेलरी ला रही है उल्टा। आपने कोई ज्वेलरी बेची है? तो इन चारों में से आपने कोई एक्टिविटी नहीं की। इसका मतलब है जो बची कुछ इनकम्स हैं वो कहाँ फॉल किया करेंगी? इनकम फ्रॉम अदर सोर्स। शायद ये वो पहली इनकम हो जो आप ज़िंदगी में कमाएं, इनकम फ्रॉम अदर सोर्स। <laughs> अच्छा, आर्टिकल्स में ही करवा लेंगे ना आप, इसलिए मैं कह रहा हूँ। अच्छा, तो ये पांच किस्म की इनकम्स हैं जो एक बंदा कमा सकता है। इन पांचों का जब हम टोटल मारेंगे तो इसका जवाब होगा टोटल इनकम। बड़ी बात बताई। इन पांचों का जब हम टोटल मारेंगे तो ये क्या आएगी? टोटल इनकम। अच्छा, इसके बाद इन साहब ने कोई ना कोई हो सकता है ज़कात पे की हो, इन साहब ने कोई ज़कात पे की हो। ज़कात ऐड होनी चाहिए या लेस होनी चाहिए?
क्योंकि सैलरी आती है, सैलरी आ, कारोबार से पैसे आ, किराया आ, कैपिटल गेन, ज्वेलरी बेच के पैसे आ, सलामी आ, ज़कात जा। तो ज़कात जाती है, आपके पास से पैसे जाएंगे, तो ज़कात को ऐड करेंगे, लेस करेंगे? लेस करेंगे, ज़कात को लेस करेंगे। ये एक आपको बेनिफिट मिलेगा, ज़कात को आपको लेस करने की इजाज़त होगी। और जो कट कटा के पैसे बचेंगे इसका नाम आप रखेंगे टैक्सेबल इनकम। टैक्सेबल इनकम का उर्दू में मतलब क्या है? ऐसी इनकम जिस पे टैक्स लगेगा। अब ये, ये साहब कहते हैं मैंने तीन लाख रुपया सैलरी कमाई है और जी मैंने five million, five million income from business कमाई है, इनकम फ्रॉम प्रॉपर्टी मैंने कमाई नहीं, कैपिटल गेन इनकम मैंने पचास हज़ार रुपया कमाई है, सलामी मुझे किसी ने दी नहीं, दूर से देख के शाबाश दे के चले गए सारे, अल्लाह आपका निगहबान हो कह के। टोटल कितना बन गया? निकाल लें जो बैगों में पड़े हुए हैं। Five three five three five zero triple zero. इसमें से माइनस करेंगे जी आप ज़कात। ज़कात फ़र्ज़ करें, नहीं टू पॉइंट फाइव परसेंट आपको रेट याद होगा, वो हमारे सिलेबस में नहीं है, वो इस्लाम की नज़र में आपको याद है टू पॉइंट फाइव परसेंट बड़ी अच्छी बात है, लेकिन वो हमारे सिलेबस में नहीं है रेट याद करना। और ज़कात की अमाउंट पेपर में हमें गिवन करेगा, ज़कात हमें निकालनी नहीं पड़ेगी, क्योंकि ज़कात इनकम्स पे नहीं होती, ज़कात एसेट्स के ऊपर होती है, तो इसलिए ज़कात हमें निकालनी नहीं पड़ेगी, ज़कात की अमाउंट हमें गिवन किया करेगा। तो किसी ने ओवर एफिशिएंट नहीं बनना कि ज़कात मैं डेटे से खुद निकाल लेता हूँ, ज़कात वो आपको गिवन किया करेगा। ज़कात भी सवाल में गिवन है, ये सारा डाटा सवाल का है। आप बता दें इसकी टैक्सेबल इनकम कितनी है। चलें जी नोट कर लें। तो एक बंदा पाकिस्तान में कितने किस्म की इनकम्स कमा सकता है? पांच किस्म की इनकम्स कमा सकता है। आज याद करने वाला वैसे बड़ा थोड़ा सा है, रेजिडेंट कंपनी के तीन पॉइंट्स हैं और रेजिडेंट एओपी का एक पॉइंट है और रेजिडेंट इंडिविजुअल का आखिरी पॉइंट है।
हाँ, नहीं, आप और ले लें, साथ साथ है।
साथ साथ नोट कर रहे होते हो? अच्छा अच्छा अभी किया।
कैलकुलेटर पे चेक भी किया या बच्चों पे रिलाई कर रहे हो? हाँ जी।
कैपिटल गेन कोई भी चीज़ खरीद के बेच दी या ज्वेलरी।
जी चलो मैं उस पर बात करता हूँ। कर ले भाई, जल्दी कर ले,
अगर पाकिस्तान में वन एटी थ्री डेज़ एक बंदा रह रहा है और जिस तरह बाकी जो दिन है वो चाइना में रह रहा है और चाइना की जो उसके रेजिडेंट मिल रही है वो बाकी दिनों पे मिल रही है सौ से प्लस पे और दोनों की ये फुलफिल हो रही है कि दोनों में रेजिडेंट।
दोनों में बन जाएगा। कितने लाख रुपए कमाए हैं? 53 लाख रुपीस कमाए हैं, ऐसा ही है? 53 लाख रुपीस कमाए हैं। लेकिन हम इस तरह नहीं देखा करेंगे, हम तो मिलियंस में बातें करेंगे। बच बचपन में हम रुपीस में बातें करते थे, फिर बड़े हो गए हमने थाउजेंड्स में बातें करना शुरू कर दी, फिर लैक्स में, अब हम मिलियंस में बातें किया करेंगे, ज़्यादा बड़े हो गए हैं। ओके, इसने कितना कमाया जी? 5.3 मिलियन। अब आप अपने नोट्स में आए तरतीब से, कोई ये तीसरा चौथा सफ़ा बनेगा, कौन सा पांचवा सफ़ा बनेगा? ये आ रहा है लिखा हुआ फर्स्ट शेड्यूल, और जिनके पास किताबें हैं डब्बे डुब्बे बदल चुके हुए हैं। फर्स्ट शेड्यूल, इसमें लिखा हुआ आ रहा है डिवीजन 1, इसमें लिखा हुआ आ रहा है rates for of tax for individuals and AOPs. Clear? अच्छा जी, अगर एक बंदा 600,000 से कम कमाए पाकिस्तान में तो उसने टैक्स कितना देना है? ज़ीरो परसेंट। अगर सिक्स हंड्रेड थाउजेंड से ज़्यादा कमाए but does not exceed eight lakh, लेकिन एट हंड्रेड थाउजेंड से ज़्यादा ना कमाए, तो उसके लिए रेट कितने परसेंट है? ये ज़रा हमारे वाला बंदा ढूंढे। क्वेश्चन आपके सामने हुआ हुआ है, क्वेश्चन जो आपने रजिस्टर पे देखा है उसको कंपेयर करें ज़रा हमारे वाले बंदे से। हमारे वाला बंदा किस सीरियल में गिर रहा है? अमीर है, अमीर कबीर है? अच्छा, ये आप लोगों ने खुद ही कैटेगरीज बना दी हैं, गरीब, अमीर, अमीर करीब, अमीर कबीर, अमीरुन कबीरुन कबीरुन शदीदुन, ये खुद ही कैटेगरीज बना दी हैं। चलें ढूंढें जी किस कैटेगरी में आ रहा है। सीरियल नंबर सेवन। अब जो लोग परेशान होके देख रहे हैं उनके लिए इसको कहते हैं 5.3 मिलियन। बोले क्या कहते हैं? एक दो तीन चार पाँच छः, छः डिजिट के से पहले अगर कोई लफ्ज़ आ रहा है, मिसाल के तौर पे ये मैं लिखता हूँ एक दो तीन चार पाँच छः, गर्म अंडे हो गए कितने? छः। इससे पहले अगर मैं टू लगा दूँ तो ये क्या है? टू मिलियन। ये क्या है? टू थाउजेंड। बड़ी बात है यार, चाह रहे हैं हम। ये क्या है? टू मिलियन। ये क्या है? फोर मिलियन। ये क्या है? ये क्या है? थ्री पॉइंट फाइव मिलियन। ये क्या है? थ्री पॉइंट फाइव मिलियन। ये क्या है? फोर पॉइंट टू मिलियन। अच्छा जी, अब अगर आप इधर डब्बे में आए तो डब्बे में है सीरियल नंबर सेवन। सीरियल, वो सीरियल खाने वाला नहीं, एस वाला। ये है सीरियल नंबर सेवन। जिस बंदे की इनकम फोर मिलियन से ज़्यादा हो, लेकिन ये, ये टेबल याद करेंगे कल हो जाएगा? कितने लोग याद करेंगे? कोशिश करें, याद करेंगे। वैसे पेपर में ये दिया होता है, पेपर में दिया होता है। अब ये टेबल कौन याद करे बैठ के, तो पेपर में इंशाल्लाह दिया होगा, फिर भी याद करेंगे। दीवाने हैं, दीवाने हैं, दीवाने हैं। पेपर में दिया होगा, नहीं दिया होगा क्या मतलब, मैं कह रहा हूँ दिया होगा तो दिया होगा।
ठीक। फोर मिलियन से ज़्यादा और सिक्स मिलियन से टैक्स हम इंशाल्लाह कल निकालेंगे इस पर टैक्स निकालना हम कल सीखेंगे। फिलहाल मैं आपसे पूछ रहा हूँ कि इस पे जो टैक्स लगेगा वो किस रेट पे लगेगा? सीरियल नंबर सेवन वाले, एट वाले? सीरियल सेवन वाले। फोर मिलियन से ज़्यादा और सिक्स मिलियन से कम, यानी फाइव पॉइंट थ्री मिलियन। अब अगर मिलियन मिलियन किसी को समझ नहीं आ रहे तो भाईजान ये तो समझ आ रही है ना कि ये जो चार और छः है इसके दरमियान पाँच शरिया तीन है, वह काफ़ी है। तो ये कौन सा सीरियल नंबर इस पर लगेगा जी? सेवन। और कल इस पर हम क्या निकालेंगे? टैक्स। कल आपने तैयार होके आना है, ईद वाले कपड़े, बड़ी ईद वाले कपड़े पहन के आने हैं, खूनो खूनो। अच्छा जी, तो टैक्स जो है वो आपने इसके ऊपर निकालना है। क्लियर? ठीक है, ओवर। कल इंशाल्लाह हम निकालें। आप ऐसे ट्राई करेंगे टैक्स निकालना? तो अब ओ भाईजान टाइम है, I know that you know that time is there. तो क्वेश्चन नंबर इलेवन हो गया था, सेवन निकालने ज़रा। होमवर्क पसंद करते हैं आप? होम में करते हैं या लाइब्रेरी में? होमवर्क में कराइएगा क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, जिसका पहला पॉइंट है रमीज़। साथ वाले के रजिस्टर पे लिखें होमवर्क और आज की डेट लिखें। होमवर्क लिखें और आज की डेट लिखें। इसके चारों पॉइंट करेंगे बबलू, रमीज़ वाला, खलील वाला, अली वाला, स्मिथ वाला। अच्छा इलेवन में आए ज़रा, इलेवन में पॉइंट टू, पॉइंट फोर से शुरू करते हैं। Point four, Farooq trading LLC was incorporated as a limited liability company in. भाईजान ये कंपनी है, इंडिविजुअल है, ओपी है? कंपनी है। कंपनी के लिए रूल हमने पढ़ा था कि पाकिस्तान के लॉ में अपने आप को रजिस्टर करवाए। इसने पाकिस्तान के लॉ में अपने आप को रजिस्टर नहीं करवाया हुआ, बल्कि कहाँ के लॉ में रजिस्टर्ड है? यूएई में। The management and control was situated सारा का सारा इन। अच्छा मुझे बता दें क्या वो जो पॉइंट ए था उसमें लिखा हुआ था पाकिस्तान के लॉ में अपने आप को रजिस्टर करवाया, क्या करवाया इसने रजिस्टर? क्या फॉरेन लॉ में अपने आप को रजिस्टर करवाया? तो फॉरेन लॉ को छोड़े पड़े, आपने अब ये नहीं देखना कि फॉरेन लॉ में रजिस्टर करवाया है। जो बंदा अपने आप को पाकिस्तान के लॉ में रजिस्टर ना करवाए और यूएई के लॉ में रजिस्टर करवा ले, उससे हमने ये सवाल पूछना है कि तुम्हारा मैनेजमेंट एंड कंट्रोल कहाँ है? क्या कंपनी का सारा मैनेजमेंट कंट्रोल बाहर के मुल्क में है? होली इन पाकिस्तान है या होली आउटसाइड है? तो जब होली इन पाकिस्तान होगा तो वो कंपनी क्या बन जाएगी? लिखें जी, a company will be considered as a resident company जिन्होंने बंद कर लिया हुआ था सब कुछ। A company will be considered as resident company. भाई शुरली किसी स्पीड से नोट किया करें। A company will be considered as resident company if management and control is situated wholly in Pakistan. Therefore, Farooq Trading LLC company, therefore Farooq Trading LLC company will be considered as वो बोल रहे हैं रेजिडेंट कंपनी। आगे चलें जी, point two, Asif Learning Centre is a partnership concern. तो ये एओपी है, बिल्कुल एओपी है, पार्टनरशिप होती है AOP. Providing IT services in Pakistan and United Arab Emirates and Saudi Arabia up to इकतीस जुलाई 2010। हमारा साल बताएं क्या है? यकम जुलाई 10 से 30 जून 11। अप टू इकतीस जुलाई 10, यहां तक the management and control was situated partly in, और यकम अगस्त से सारा मैनेजमेंट एंड कंट्रोल शिफ्ट कहाँ हो गया है? लीजिए तो दुबई चले गए, अब हम क्या करें? भाईजान ग्रीन वाली लाइन देखें, क्या ये ग्रीन झंडा पाकिस्तान में इतना अरसा रहे हैं? ये अगर ये पाकिस्तान में इतना अरसा रहे हैं, क्या सबका रहना ज़रूरी है या पार्टली? क्या मैनेजमेंट एंड कंट्रोल जो है वो पार्टनर्स की सिचुएट कर रही थी पार्टली इन पाकिस्तान? क्या ये सिचुएट करती रही है एक महीना? तो बता दें, अगर पार्टनरशिप फर्म वाले पाकिस्तान में एक महीना एक दिन भी रुक जाएं पार्टली, होली ज़रूरी नहीं है, तो पार्टनरशिप फर्म क्या बन जाएगी? तो लिखें N A O P will be a resident AOP. लिख लेंगे आगे, मैं ज़बानी बता देता हूँ, सुन लें। An AOP will be a if the management and control is situated part wholly or partly in Pakistan at a time in the year in Pakistan. In this case, as management and control of Asif is partly in, therefore it will be considered as, कल याद करा दीजिएगा, क्लास में दोबारा लिख लेंगे। और क्वेश्चन सेवन के बी पे भी नज़र मार लेंगे, आसान सा है, कर लेंगे ये भी ट्राई। बलूचिस्तान गवर्नमेंट का एम्प्लॉई है, कर लेंगे अप्लाई। सेवन का बी भी होमवर्क में कर लें, कल इंशाल्लाह डिस्कस करते हैं इसको। ओके।